हेलो दोस्तों, माय सुपर इंग्लिश क्लास में आपका स्वागत है। Edmund Spenser आज हमारे टॉपिक है। Edmund Spenser जो है Elizabethan Age के राइटर, बहुत इंपॉर्टेंट राइटर है और इनके कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स जो आपके लिए बहुत उपयोगी हो सकते हैं मेरे ख्याल से। और जो इनका पूरा जो छानबीन करने के बाद जो मेरे को मिला है, तो चार पांच जो इनके बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, लाइक कर सकते हैं वीडियो को अगर पसंद आए तो। लाइक आप करते ही नहीं हो। मैंने इसके पहले भी जो एमसीक्यूज़ वाला इतना अच्छा कलेक्शन किया, पर पता नहीं क्या बात है। चलिए कोई बात नहीं, हम शुरू करते हैं वीडियो। हमारा आज का topic, Edmund Spenser was born in 1552 in East Smithfield and died in 1599। तो एक इनका जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ और कब उनकी मृत्यु हुई, ये पढ़ लीजिए अच्छे से। His first book was The Shepherd's Calendar, which was published in 1579. The Shepherd's Calendar उनकी पहली पुस्तक है। It was his first poetic work, पहला उनका पोइटिक वर्क है। This work was dedicated to Philip Sidney. It consist of the series of a eclogue. Eclogue का एक सीरीज था ये, और फिलिप सिडनी को ये डेडिकेटेड था। What is eclogue? Eclogue is a short poem usually cast cast as pastoral dialogues. तो इसमें पेस्टोरल डायलॉग्स होते हैं और शॉर्ट पोएम होती है। तो इसमें उनका एक्चुअली जो है 12 eclogue respond to 12 month for, तो 12 महीने के हिसाब से 12 जो है एकलॉग, 12 शॉर्ट पोएम उन्होंने लिखी थी। तो इसका नाम क्या है? The shepherd's calendar. और डेडिकेटेड किसको है? फिलिप सिडनी को डेडिकेटेड है। ये क्वेश्चन ऐसा बन सकता है, तो मैंने इसमें इसको रखा है इस बात को। तो याद रखिए the shepherd's calendar और फिलिप सिडनी को डेडिकेटेड किया है। उनका जन्म कब हुआ? 1552 और डेड कब हुए? 1599। ठीक है, आगे मत बढ़ाइए वीडियो को, इसको पूरा अच्छे से सुन लीजिए, क्योंकि सुनने में जो याद रहता है ना, वो आपको लगेगा कि मैं इस बात को बाद में पढ़ लूँगा या पढ़ लूँगी, पर ऐसा होता नहीं है। हम लोग जो सुन लेते हैं ना, वो दिमाग में स्ट्रेस करता है हमेशा के लिए, और वो हमारे दिमाग में एक बार बैठ जाता है। तो आप अच्छे से सुन लीजिए। The shepherd's calendar पहली बुक और डेडिकेटेड है फिलिप सिडनी को। ठीक है, उसके ट्वेल्व, ट्वेल्व जो है एकलॉग है, मतलब शॉर्ट पोएम है, जो कि 12 महीने की हिसाब से वो लिखी गई, 12 month of the English calendar. फिर देखते हैं the fairy queen उन्होंने लिखा था। It is very important and most important work of Edmund Spenser is an incomplete, पर ये उनका इनकम्प्लीट इंग्लिश एपिक है, एपिक है, याद रखिएगा। Faerie Queene it is a epic and an allegorical, मतलब कि सिम्बॉलिक पोएम है।
सिंबॉलिक के पोएम है by Edmund Spenser. The first three books of poem were published in 1590 and while the last three books were published in 1596. तो तीन और तीन छः बुक उनकी पब्लिश हुई। He originally planned to write 24 books but could only complete 6। वो 24 बुक्स लिखने का उन्होंने प्लान बनाया था बट कंप्लीट किया सिर्फ छः पुस्तक। तो क्या है द फेरी क्वीन, और ये क्या है एपिक है, ठीक है, एलेगोरिकल है, सिंबॉलिक है, सिंबॉलिक पोएम है। याद रखिएगा इस बात को। 24 बुक्स का प्लान था, 6 बुक पब्लिश हुई उनकी। आगे इसी के बारे में ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है the Faerie Queene. He used first time, इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे लिखी है, he used first time 9 line verse stanza now known as this Spenserian stanza. Spenserian stanza के बारे में आप जानते ही होंगे। तो यहाँ पर वो क्या होता था कि द फर्स्ट एट लाइन जो थी वो आर आयम्बिक पेंटामीटर में लिखी, लिखी जाती है। इसमें first 8 line are in iambic pentameter and the ninth line is iambic hexameter में लिखी जाती है। तो मतलब कि टोटल 9 लाइन होती है पोएम में, 8 लाइन जो है वो आयम्बिक पेंटामीटर में होता है और आखिरी जो लाइन रहती है 9वीं लाइन वो आयम्बिक हेक्सामेलू में होती है। तो इसको आप याद रखिएगा, इस पे क्वेश्चन बन सकता है। तो इसी को बोलते हैं स्पेंसेरियन स्टेंजा। अब राइम स्कीम क्या बनती है, A B A B B C B C, ये 8 लाइन हो गई, A B A B 4 line, B C B C 4 line और लास्ट में एक और सी। तो ऐसे करके टोटल 9 लाइन का जो है उनका वर्स पूरा जो है पोएम बनती है। तो द फेरी क्वीन का ये, अ, इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है। फिर आप नेक्स्ट देखो, he married to Elizabeth Boyle. Elizabeth Boyle से उन्होंने मैरिज किया। His year long suit to win, जब उनको मतलब उनका संबंध हुआ तो विन हर हैंड, उनके हाथ को उन्होंने मतलब उनके उनको उन्होंने जीता। इन मैरिज इज रिकॉर्डेड, तो जो उनको जो जीता और उनके बीच जो बोलना चाहिए उनका लव अफेयर जो बोल सकते हैं, जो भी चीज़ें थी उस पर उन्होंने सोनेट लिखा है। It's sonnet sequence, it is, उसका नाम है एमोरेटी, एमोरेटी जो कि 1594 में पब्लिश हुआ था। ठीक है, एमोरेटी जो कि 1594 में पब्लिश हुआ है। He married to Elizabeth Boyle and dedicated the marriage song. अब मैरिज हो गए तो उस मैरिज सॉन्ग को भी डेडिकेटेड किया है एपिथा-, एपिथैलमियम, एपिथैलमियम 1595 में उन्होंने ये लिखा है। ठीक है, तो ये दो वर्क आप यहाँ पे देखो, एमोरेटी है सोनेट है और एपिथैलेमियम ये भी सोनेट है। दोनों वर्क जो है मैरिज से रिलेटेड है और मैरिज सॉन्ग के रूप में प्रसिद्ध है।
आगे देखते हैं एस्ट्रो एस्ट्रोफेल, ये पास्टोरल एलिजी है, पोयम है, ठीक है। ये एलिजी किसके, ये दुख मतलब किसी के नाम पर लिखी जाती है। The death of the most noble and glorious knight Sir Philip Sidney was published in 1595। तो ये याद रखिएगा, एस्ट्रोफेल, एस्ट्रोफेल अ पास्टोरल एलिजी। और फिर उसके बाद लिखा है प्रोथल, प्रोथेलामियन, 1596 में ये लिखा था। और उसके अलावा भी उन्होंने लिखा है, he also wrote a prose pamphlet, pamphlet भी लिखा है उन्होंने, जिसका टाइटल था a view of the present state of Ireland, a view of the present state of Ireland. तो हमको सारे जो उनके जो इम्पोर्टेंट वर्क हैं इट वॉज, uh, लर्न कर लेने हैं। It was written in dialogue form, और ये डायलॉग फॉर्म में लिखा गया था। तो ये सारे आपको जितने भी वर्क है वो समझ में आ गए होंगे। तो इसको चाहो तो अगर नहीं भी आए तो एक बार और आप वीडियो पूरा देख सकते हैं, ठीक है। चलिए सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, और फिर मिलता हूँ अगले वीडियो में। धन्यवाद।